अपनी बाइक में पिट्रोल टंकी से पिट्रोल भर्वा लिया है अब मैं चलता हूं अपने गाउं की और इस वीडियो में आपको आज अपने अपने गाउं की को दिखाऊंगा मेरे सहर से मेरा गाउं 30 km के दूरी पर है यह जगाइन आ चुका है जगाइन के बाएं और हम लोग बुर चुके हैं मेरे गाउं के ही पासी दो क्रोटर के दूरी पर आम की मंडी पराय को पड़ती है जो आम मैं जून में आने लगेगा तो मैं आपको इस मंडी को जूत दिखाऊंगा इसमें सब्सक्राइब के अगल वगल के खेतों पर यह हूं वसासों की फसल बोई हुई है यह दिखाऊंगे पीले पीले सर्सों के खेत दिखाई पड़ रहे हैं कि बोजी सुंदर लग रहे हैं कि यह मेरा सर्सों का खेत है इसमें सर्सों बोय हुए है अब इस खेत में फूल खतम हो गए हैं और सर्सों में दाने पढ़ने लगए हैं कि इस सर्सों खेत बाद मैं अपने गाउं के ओर चलूँगा यह खेत मेरे चार किलोमेटर मेरे गाउं से दूरी परश्थित है अब मैं गाउं जा रहा हूं कि अब दूरी पर चलूँए यह टाने छाने के ऩार को और हैं इस बारी आम की बाग है इस बाग में सेहरी खल हुआ वा चौसा आमों की पेड़ लगे हुए है इस बाग में अब बाउर आने वाले ही हैं इसके बाद मैं दूसरे आपको आम की बाग दिखा रहा हूं यह अभी 10-12 साल के पोधे इसमें आम लगे हैं इस बाग में भी देशेरी चौसाओ नकलवभा के पोधे लगे हुए हैं इसके बाद मैं आपना गाउं का घर दिखाओंगा बाद मैं वाले बाद में आपको भी काता हैं का दो बहुंग अिलें आगे तो अग्यों आगे देलें अदर्ट्र, गरी में बोला आप तो खोलेंग कैसे फ्रेंट्ट्, आज बैं अपने गाउं का मकान बाहर से दिखा रहा हूं, चावी नहीं लाना करा रहा हो, आम दर से नहीं दिखाओ पाऊंगा, यह मरा गाउं का घर है कि छुट्टियों में हम लोग इस घर में आते हैं अब मैं गाओं से बाहर निकल चुका हूं और अपने सहर वाले घर के और जा रहा हूं यह वीडियो आपको कैसा लगा किर्पा सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और अंत में कमेंट्स जरूर करिए गा खर थेलिए reprodu 허리 झाली सब्सक्राइब करिसा करिए ईया तर चारती सब्सक्राइब करिए और